राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला गुआं में रिक्त पदों को यदि जल्द न भरा गया तो 9 मई को स्कूल के सभी विद्यार्थी अपने अभिभावकों के साथ उपायुक्त कार्यालय के बाहर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठ जाएंगे। ये चेतावनी सोमवार को किलोड वार्ड के जिला परिषद सदस्य ललित ठाकुर ने अतिरिक्त जिला दंडाधिकारी अमित मेहरा को ज्ञापन सौंपते हुए दी। उन्होंने कहा कि ग्राम पंचायत राड़ी के अंतर्गत गुआ स्कूल में बीते 2 वर्षों से शिक्षकों के कई पद रिक्त चल रहे हैं, जिसके कारण विद्यार्थियों की पढ़ाई पर बुरा असर पड़ रहा है। शिक्षकों के अभाव में कई विद्यार्थी स्कूल से पलायन कर चुके हैं। उन्होंने बताया कि स्कूल में राजनीतिक शास्त्र, गणित, इतिहास, अंग्रेजी, अर्थशास्त्र और शारीरिक शिक्षक के पद रिक्त हैं। कई बार मांग करने के बावजूद भी रिक्त पदों को नहीं भरा गया है।
आज हमने एक एडीसी साहब को ज्ञापन दिया है। भरमौर विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत राड़ी के अधीन एक राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला है गुआ। उस पाठशाला में इस समय एक प्रधानाचार्य महोदय हैं और एक हिंदी की प्रवक्ता तैनात हैं। इसके अतिरिक्त सभी प्रवक्ताओं के पद रिक्त हैं और इन रिक्त पदों के कारण बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही है। इस संदर्भ में ग्राम पंचायत राड़ी के प्रधान द्वारा स्थानीय विधायक से भी निवेदन किया जा चुका है, एसएमसी के माध्यम से निवेदन किया जा चुका है। ये हमारे एसएमसी के अध्यक्ष हैं गुड्डू राम जी, इन्होंने भी अपने एसएमसी के प्रस्ताव के माध्यम से विभाग को, सरकार को मुख्यमंत्री संकल्प सहायता पर भी इन्होंने निवेदन किया है। लेकिन बड़े दुख की बात है कि राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक पाठशाला गुआ में अभी तक एक भी प्रवक्ता की नियुक्ति नहीं हुई। प्रवक्ताओं की कमी के कारण इस पाठशाला से स्कूल के छात्र और छात्राएं दूसरे विद्यालयों में अपना पढ़ाई के लिए स्कूल छोड़ रहे हैं। इसलिए आज हमने एडीसी साहब से ये मुलाकात की है और हमने ये लिखा है कि 9 मई से पहले पहले इस पाठशाला में प्रवक्ताओं की व्यवस्था की जाए, अन्यथा 9 मई 2022 को उपायुक्त कार्यालय के समक्ष सभी जमा 1 तथा जमा 2 के बच्चे यहाँ अपनी किताबों सहित आकर के डीसी ऑफिस के कार्यालय के बाहर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठेंगे, जिसके लिए Himachal Pradesh की सरकार, जिला प्रशासन और शिक्षा विभाग उत्तरदायी होगा।
सर, कितने विद्यार्थी अध्ययनरत हैं इस स्कूल में?
इस स्कूल में +1 तथा +2 में लगभग 150 से ज़्यादा बच्चे शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं।
सर, कितने टाइम से जो है वो टीचर नहीं आ रहे हैं?
कई टीचर 2-2 वर्षों से नहीं है, कई 6 महीने हो गए, कईयों को 1 साल हो गया। कुल मिलाकर के इस पाठशाला में इस समय एक हिंदी की प्रवक्ता है और एक प्रधानाचार्य है।
अभी सर आप एडीसी साहब से मिले तो उन्होंने क्या बोला आपको?
उन्होंने ये आश्वासन दिया है कि जब तक सरकार नियुक्ति नहीं करती तब तक प्रतिनियुक्ति पर भेजने की व्यवस्था करते हैं।
क्या इससे पहले कभी इस स्कूल में रिक्त पदों को भरने को लेकर आवाज़ बुलंद नहीं की गई?
बिल्कुल 2 वर्ष पहले भी हमने यहाँ डीसी साहब के माध्यम से सरकार को ज्ञापन दिया था और उसके पश्चात कुछ प्रवक्ताओं की नियुक्ति हुई भी थी, लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि कुछ एक महीने लगाने के पश्चात उनका स्थानांतरण उनकी इच्छा से करवाया जाता है या उनकी इच्छा के बिना करवाया जाता है, ये हमें ज्ञात नहीं है, लेकिन शीघ्र अतिशीघ्र उनका स्थानांतरण कहीं दूसरे विद्यालयों में करवा दिया जाता है और इसका खामियाजा इस पाठशाला में शिक्षा ग्रहण कर रहे बच्चों को भुगतना पड़ता है।
हो सकता है आपके इस।
divyahimachaltv के लिए चंबा से दीपक शर्मा की रिपोर्ट।